नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आज की बड़ी खबरें और सभी मुख्य समाचारों को आप तक इसी एक वीडियो में पहुंचाएंगे। एक एक करके हर मुख्य समाचार को जानेंगे, बड़ी खबरें आपसे छूटे नहीं, इसके लिए आप बस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आप भी इंडिया गठबंधन का समर्थन करते हैं तो एक लाइक वीडियो को जरूर ही कीजिएगा। पहली बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है, राजस्थान में कल होना है विधानसभा चुनाव, उससे पहले congress पार्टी ने कर दिया है एक बड़ा खुलासा, हिल गई है पूरी बीजेपी। जी हां दोस्तों, PM Modi के वर्ल्ड कप के साथ पोस्टर तैयार थे, टीम इंडिया को जयपुर में घुमाने का था प्लान। congress नेता ने बताई है बीजेपी की क्या कुछ है राजस्थान चुनाव जीतने की प्लानिंग। राजस्थान विधानसभा चुनाव प्रचार भले ही थम गया हो, लेकिन चुनाव के दौरान क्रिकेट विश्व कप का जिक्र अब भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। ताजा मामले में congress पार्टी के नेता सुप्रिया श्रीनेत ने बीजेपी पे आरोप लगाया कि विश्व कप में अगर भारत फाइनल मुकाबला जीत जाता तो उस जीत को राजस्थान चुनाव में भुनाने की पूरी तैयारी बीजेपी ने पहले ही कर ली थी। congress पार्टी के नेता ने यह दावा किया है कि PM Modi के वर्ल्ड कप के साथ यहां पे पोस्टर, पैम्पलेट आदि भी तैयार करवा लिए गए थे। यहां पे congress नेता ने दावा किया है कि होर्डिंग और यहां पे बैनर पोस्टर सब तैयार थे, टीम इंडिया जीत जाती तो सारी होर्डिंग रिप्लेस करके वर्ल्ड कप वाली होर्डिंग लगाई जाती और टीम इंडिया को जयपुर में घुमाया जाता, जिससे कि बीजेपी का प्रचार हो और जनता यहां पे भ्रमित हो जाए और बीजेपी को वोट करे। ये बड़ा खुलासा हुआ दोस्तों। तेलंगाना में विधानसभा चुनाव के लिए यहाँ पे दोस्तों सभी पार्टियां अपना पूरा जोर लगा रही हैं, लेकिन एक पार्टी विशेष की गाड़ी से वाहन चेकिंग के दौरान 5 करोड़ का बेहिसाब नोटों का पहाड़ जब्त किया गया है। जी हाँ दोस्तों, इस समय की बिग ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। जानकारी के लिए दोस्तों आपको बताते चलें, तेलंगाना में लगातार यहाँ पे बीजेपी पार्टी और बीआरएस वाले लोगों में पैसे बांट रहे हैं और लुभावनी चीज़ें दी जा रही हैं जिससे कि उनके पक्ष में वोट हो। वहीं दोस्तों आपको बताते चलें, 5 करोड़ रुपए एक कार से बरामद किए गए हैं। इसके बाद 2 कारों में नकदी ले जा रहे 7 लोगों को पुलिस ने हिरासत में लिया। नोटों का इतना अंबार देख लोगों के भी होश उड़ गए दोस्तों। ये रकम आगे की जांच के लिए आयकर विभाग के अधिकारियों को सौंप दी गई है। एक अलग घटना में हैदराबाद के हयात नगर पुलिस स्टेशन की सीमा में एक कार से 2 करोड़ रुपए जब्त किए गए हैं। इस पे एक पार्टी विशेष के स्टिकर लगे हैं। और इस पूरे मामले के बाद congress पार्टी हमलावर हो गई है बीजेपी और बीआरएस पे। दोस्तों देख सकते हैं बीजेपी नेताओं की गाड़ी से यह भारी भरकम रकम जमा की गई है, क्योंकि देश की सबसे अमीर पार्टी बीजेपी है, इसीलिए इतना कैश बरामद किया जा रहा है। और बीजेपी के पक्ष में माहौल भी नहीं है और इन पैसों का इस्तेमाल माहौल बनाने के लिए, लोगों में बांटने के लिए, जिससे कि वोट मिल जाए, किया जाना था।
बड़ी खबर दोस्तों निकल के आ रही है मध्य प्रदेश से। मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को मतदान संपन्न हुआ, ईवीएम स्ट्रांग रूम में पहुंच चुकी, लेकिन दोस्तों ईवीएम की पहरेदारी में लगे सीसीटीवी कैमरे ही खराब हो गए। सीसीटीवी कैमरे का डिस्प्ले बंद होने से हड़कंप मच गया और सुरक्षा पर सवाल उठने लगे। congress के कार्यकर्ताओं ने हंगामा खड़ा कर दिया, जिसके बाद आला अधिकारी पहुंचे, तब जाके यहां पे कैमरे ठीक हुए। दोस्तों ईवीएम स्ट्रांग रूम में पहुंच चुकी हैं, हार जीत का फैसला ईवीएम में लॉक है। अभी यहाँ 10 दिनों का समय बाकी है मतगणना में, और उससे पहले ईवीएम की सुरक्षा में लगाए गए सीसीटीवी कैमरे ही खराब हो गए, जिसके बाद स्ट्रांग रूम के बाहर हड़कंप मच गया। दोस्तों आपको बताते चलें, मध्य प्रदेश के नर्मदापुरम में स्ट्रांग रूम की सीसीटीवी फीड बंद होने से तहलका मच गया। मामले की जानकारी लगते ही अधिकारी मौके पर पहुंचे। इस दौरान राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के प्रतिनिधि भी इकट्ठा हो गए और कई सवाल खड़े किए। बाद में जब वहां पर टेक्निकल टीम को बुलाया गया तब जाके कहीं यहां कैमरे सही हुए हैं। दोस्तों ये अपडेट निकल के आई है। एक और खबर की तरफ चलते हैं। 2024 के आम चुनाव से पहले विपक्षी नेताओं पर कार्रवाई करने का है बड़ा प्लान। ईडी सीबीआई सभी हैं एक्टिव। अब उससे ठीक पहले ईडी की शक्तियां हो जाएंगी कम। सुप्रीम कोर्ट लेने वाला है बड़ा फैसला, जल्द आएगा आदेश। जी हां दोस्तों, prevention of money laundering act यानी कि पीएमएलए के तहत ईडी की शक्तियों के खिलाफ याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई जारी है। केंद्र सरकार ने हलफनामा दायर कर इस पे सुनवाई न करने की अपील की थी, लेकिन सीजेआई की अध्यक्षता वाली बेंच ने स्पष्ट किया था कि सुनवाई होके रहेगी। आखिर दिक्कत क्या है? इससे पहले जो पीठ सुनवाई कर रही थी, अब उस पीठ में कुछ परिवर्तन आया है। अब मामले को नई बेंच के पास भेजा जाएगा। जस्टिस संजय किशन कौल बेंच में नहीं रहेंगे क्योंकि उनका 16 दिसंबर को आखिरी कार्य दिवस है, वह रिटायर हो रहे हैं। और वहीं दोस्तों अब इन याचिकाओं पे 8 हफ्ते के बाद सुनवाई होगी। मामले को नई पीठ के गठन के लिए सीबीआई के पास पहले ही भेज दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट पहले ही स्पष्ट कर चुका है कि वह सुनवाई जारी रखेगा, चाहे सरकार सहमत हो या फिर असहमत, लेकिन सुनवाई तो होकर रहेगी। ईडी की गिरफ्तारी, तलाशी, जब्ती, कुर्की आदि यहाँ पर इन प्रावधानों की समीक्षा जारी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने फिर ठुकराई है केंद्र की मांग दोस्तों कि यहाँ पे ईडी की शक्तियां अब हो सकती हैं कम, जल्द आएगा आदेश। राज्यपालों को लेकर आई है सुप्रीम कोर्ट की तल्ख टिप्पणी। जी हां दोस्तों, सीजेआई की अध्यक्षता वाली इस पूरे मामले पर सुनवाई कर रही है कि राज्यपाल आखिर जो विपक्षी दलों द्वारा शासित राज्य हैं उनमें बिल पेंडिंग क्यों रखती है, उन्हें अटका देते हैं राज्यपाल। और वहीं दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने अब पूरे मामले पर तल्ख टिप्पणी की है। राज्यपाल राज्य के नाम मात्र के प्रमुख हैं, बिल नहीं रख सकते हैं पेंडिंग। सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कहा है कि लोकतंत्र के संसदीय स्वरूप में वास्तविक शक्ति जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों में निहित होती है और उन्होंने स्पष्ट किया है कि राज्यपाल राज्य के निर्वाचित प्रमुख नहीं है, बल्कि राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त राज्य के नाम मात्र के प्रमुख हैं।
मुख्य न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़, न्यायमूर्ति जे बी पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की पीठ ने यहाँ पे दोस्तों राज्यपालों को लेकर ये तल्ख टिप्पणी की है, फटकार लगाई है। विधेयकों को मंजूरी नहीं दे रहे हैं राज्यपाल और रोक के रख रहे हैं, जिसके खिलाफ पहले पंजाब, तमिलनाडु, केरल आदि सरकारों ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। ये इस समय की बड़ी खबर निकल के आई है, देख सकते हैं एक बार फिर से सीजीआई ने बड़ी टिप्पणी की है। दोस्तों अगली खबर की तरफ चलते हैं। दोस्तों राजस्थान के लिए जहां एक तरफ चुनाव प्रचार थम चुका है, अब बारी है तेलंगाना की। congress के सभी स्टार प्रचारक पहुंच चुके हैं तेलंगाना। राहुल_गाँधी और कर्नाटक के डिप्टी सीएम डी के शिवकुमार हैदराबाद में आज कर रहे हैं रोड शो। जी हां दोस्तों, दूसरी तरफ गृह मंत्री अमित_शाह भी तेलंगाना में आज एक रैली करने वाले हैं। दोस्तों तेलंगाना को लेकर सभी दिग्गज नेता मैदान में उतर गए हैं। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से केंद्रीय गृह मंत्री तेलंगाना में मौजूद रहेंगे, सभाओं को संबोधित करेंगे। वहीं congress नेता और सांसद राहुल_गाँधी और डिप्टी सीएम डी के शिवकुमार भी तेलंगाना पर ही फोकस कर रहे हैं। तेलंगाना में इस समय congress की लहर चल रही है। राहुल_गाँधी पहले ही दावा कर चुके हैं कि बीआरएस और बीजेपी का सफाया हो जाएगा इस विधानसभा चुनाव में। दोस्तों अगर आप भी राहुल_गाँधी की इस बात से सहमत हैं तो लाइक कीजिएगा वीडियो को। एक और खबर की तरफ चलते हैं। राजस्थान विधानसभा के लिए मतदान के लिए एक दिन से भी कम का समय रह गया है और इसी बीच सीएम गहलोत ने सचिन पायलट की वोट की अपील साझा की है। 200 सदस्यीय विधानसभा के लिए चुनाव प्रचार पहले ही थम चुका है। वहीं दोस्तों मुख्यमंत्री ने अपने एक्स हैंडल पे सचिन पायलट का वीडियो पोस्ट किया। सचिन पायलट की वीडियो अपील में गहलोत और पायलट के साथ पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल_गाँधी भी नजर आ रहे हैं। विधानसभा चुनावों से पहले गहलोत और पायलट ने एकजुट चेहरा पेश किया है और यहां पर रेगिस्तानी राज्य में संयुक्त रूप से एक सार्वजनिक बैठक को भी संबोधित किया है। वीडियो शेयर किया गया है, उसमें सचिन पायलट कहते नजर आ रहे हैं कि लोगों से कि congress पार्टी को वोट दें। राजस्थान में congress पार्टी ने जो जन कल्याणकारी योजनाएं चलाई हैं, अगर सरकार बदल गई तो वह बंद कर देगी बीजेपी, इसीलिए congress पार्टी से दोबारा से सरकार बनाने की अपील की है। दोस्तों सचिन पायलट ने एकजुटता दिख रही है congress नेताओं में राजस्थान में। ये आज की बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे जो इस वीडियो में आप तक पहुंचाए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में भी। आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।